सो गाइज़ आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग किस तरीके से INSTAGRAM के ऊपर में अपने नेम को जो है वो चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हो मैं अपने प्रोफाइल पर आ गया हूँ। प्रोफाइल पर जैसे ही आप लोग आओगे यहाँ पर एक एडिट प्रोफाइल का ऑप्शन आप लोगों को दिखेगा। इस एडिट प्रोफाइल के ऑप्शन पर टैप कर देना। अब जैसे ही आप लोग टैप करोगे तो सबसे ऊपर में आपको नेम का ऑप्शन आएगा। इस नेम वाले ऑप्शन पर टैप कर देना और यहाँ से जो है इस नेम को जो आप जो भी टाइप करना चाहो उसके जगह पर वो टाइप कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर अपना नेम जो है वो टाइप कर लेता हूँ। अब यहाँ पर मैंने अपना जो है वो नेम टाइप कर लिया है। तो यहाँ पर आप लोगों को ऊपर में जो ब्लू टिक का निशान दिख रहा है उस पर आप लोग टैप कर दीजिएगा। तो जैसे ही आप लोग टैप करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा are you sure that you want to change your name to Danish, only change your name twice within fourteen days. तो 14 डेज़ के अंदर आप सिर्फ दो बार ही अपने नेम को जो है वो चेंज कर पाओगे, ठीक है। तो मैं चेंज नेम पर क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे ही मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर जो है मेरा नेम जो है वो चेंज हो चुका है, ठीक है। तो ये तो तरीका हो गया नेम चेंज करने का। जो आपका कोई भी प्रोफाइल ओपन करेगा उसके बाद उसे आपका नाम दिखेगा। साथ ही साथ यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है यूज़र नेम का। अब बेसिकली ये क्या है, तो जब भी किसी को आप बताते हो भाई तो आपके नाम के काफ़ी सारे लोग INSTAGRAM पे होते हैं, ठीक है। एक सेम नाम से भाई काफ़ी सारे लोग हो जाते हैं INSTAGRAM के ऊपर में, तो उसमें जो है आपकी आईडी ढूंढने में थोड़ी टाइम लग जाएगी। तो उसके लिए username दिया जाता है जो कि एक यूनिक नेम होता है। तो यहाँ पर हर एक का अलग-अलग होता है। तो मैं यहाँ पर टाइप करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल दैट मैं अपना ही नाम लिखता हूँ। मैंने लिखा दानिश, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही मैंने लिखा तो यहाँ पर लिखा हुआ आ गया कि username ऑलरेडी किसी ने ले रखा है, तो ये नहीं आएगा। तो इसके साथ में आपको कुछ नंबर्स ऐड करने होंगे या कुछ ऐसा यूनिक नेम रखना होगा जो कि पूरे INSTAGRAM पर किसी का भी ये username ना हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कुछ और ऐड कर देता हूँ। ज़्यादातर लोग यार अंडर स्कोर और कुछ नंबरिक जो है वो अपना रख देते हैं, तो मैं यहाँ पर चेंज करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि मैंने जो है यहाँ पर लिख दिया है Danish underscore five six triple nine और यहाँ पर जो है ब्लू टिक जो है ऊपर में विजिबल हो चुका है। तो यानी कि भाई ये जो है एक यूनिक नेम होना चाहिए। आप अंडर स्कोर वगैरह, नंबरिक वगैरह ये सब यूज़ कर सकते हो अपने username के लिए। और जब भी कोई इसे सर्च बार में लिख करके सर्च करेगा तो आपका प्रोफाइल डायरेक्ट उनके सामने में आएगा, ठीक है। और वो आपको जो है फॉलो कर पाएंगे इसलिए। एक चीज़ का ध्यान रखना कि आप लोग जो है ये जो पहले आपका username था उसे आप 14 डेज़ के अंदर में बैक भी ले सकते हो। 14 डेज़ तक वो रिजर्व रहता है, वो किसी दूसरे को नहीं मिलेगा, ठीक है। और ये चीज़ का भी ध्यान रखना भाई कि इसमें जो है 60 डेज़ या 90 डेज़ शायद है इसमें, मैं श्योर नहीं हूँ, लेकिन 60 या 19 डेज़ है। उसके बाद ही जो है आप इसमें एक और नया username अगर बनाना चाहते हो तो वो आप बना पाओगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर टिक कर देता हूँ।
अब जैसे ही मैंने टिक किया, थोड़ा सा यार ये टाइम ले रहा है और थोड़े से टाइम के बाद जो है ये मेरा जो है username मेरे नाम पर जो है वो हो जाएगा, ठीक है। अब इस username को कोई और यूज़ नहीं कर पाएगा। उसके बाद मैं बैक आता हूँ। बैक आने के बाद मैं रिफ़्रेश करता हूँ। तो जैसे ही मैंने रिफ़्रेश किया तो देख सकते हो यहाँ पर मेरा जो है वो नेम आ चुका है दानिश, और ऊपर में जो मेरा username भी यहाँ पर शो कर रहा है। तो इस तरीके से आप लोग काफ़ी आसानी से जो है INSTAGRAM के ऊपर में जो है अपना नेम चेंज कर सकते हो। I hope दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को एक लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कोई क्वेश्चन होगा तो नीचे कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली कीजिएगा। मिलते हैं आपसे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, जब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।